जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्री राधा अष्टमी व्रत महोत्सव की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से आप सभी भक्तों का हम हार्दिक अभिनंदन करते हैं। आज हम आपको श्री राधा रानी सरकार और उद्धव जी की बड़ी सुंदर कथा सुनाने जा रहे हैं। उद्धव जी महाराज जब भगवान श्री कृष्ण जी की आज्ञा से ब्रज मंडल में श्री राधा रानी जी को, सब गोपियों को, नंद यशोदा को और सब ब्रजवासियों को सांत्वना देने के लिए, ज्ञान देने के लिए भेजते हैं, उस समय उद्धव जी महाराज और श्री राधा रानी सरकार की आपस में काफ़ी बातें होती हैं, ज्ञान चर्चा होती है। उद्धव जी श्री राधा स्तोत्र द्वारा श्री राधा रानी सरकार की बड़ी सुंदर स्तुति करते हैं। उसके पश्चात की कथा अब हम आपको सुनाने जा रहे हैं। उद्धव जी ने श्री राधा स्तोत्र से किशोरी जी की, श्री राधा रानी जी की बड़ी सुंदर वंदना की है। इसके पश्चात की कथा का वर्णन करते हुए आज श्री नारायण भगवान देवऋषि नारद जी से कहने लगे हैं कि हे नारद जी, उद्धव द्वारा किए गए स्तवन को सुनकर राधिका की चेतना लौट आई। तब वे विषादग्रस्त हो उद्धव को श्री कृष्ण के सदृश आकार वाला देखकर कहने लगी हैं। श्री राधिका ने कहा कि हे वत्स, तुम्हारा क्या नाम है? किसने तुम्हें भेजा है? तुम कहाँ से आए हो? तुम्हारे यहाँ आने का क्या कारण है? यह सब मुझे बतलाओ। तुम्हारा सर्वांग श्री कृष्ण की आकृति से मिलता जुलता है, अतः मैं समझती हूँ कि तुम श्री कृष्ण के पार्षद हो। अब तुम बलदेव और श्री कृष्ण का कुशल समाचार वर्णन करो। साथ ही यह भी बतलाओ कि नंद जी किस कारण से वहीं ठहरे हुए हैं। क्या श्री कृष्ण इस रमणीय वृंदावन में फिर लौट कर आएंगे? क्या मैं उनके पूर्णिमा के चंद्रमा के समान सुंदर मुख का पुनः दर्शन करूंगी तथा रास मंडल में उनके साथ पुनः रास क्रीड़ा करूंगी? क्या सखियों के साथ पुनः जल विहार हो सकेगा? और क्या श्री नंद नंदन के शरीर में मैं पुनः चंदन लगा पाऊंगी? श्री राधा रानी सरकार आज प्रेम भाव से ये सब वचन उद्धव जी से कह रही हैं। उद्धव जी कहने लगे हैं कि हे सुमुखी, मैं क्षत्रिय हूँ, मेरा नाम उद्धव है। तुम्हारा शुभ समाचार जानने के लिए परमात्मा श्री कृष्ण जी ने मुझे यहाँ भेजा है, इसीलिए मैं तुम्हारे पास आया हूँ। मैं श्री हरि का पार्षद भी हूँ। इस समय श्री कृष्ण, बलदेव और नंद जी कुशल से हैं। श्री राधिका जी कहने लगी हैं कि हे उद्धव, इस समय भी यमुना तट वही है, सुगंधित मलय पवन भी वही है, उनके केली कदमों का मूल भी वही है, उनका अभीष्ट पुण्यमय रमणीय वृंदावन भी वही विद्यमान है। वही पुंस कोकिलों की बोली, चंदन चर्चित शैया, चारों प्रकार के भोज्य पदार्थ सब कुछ मौजूद है। रास मंडल में वे रत्न प्रदीप अभी भी जलते हैं। उत्तम मणियों का बना हुआ रति मंदिर भी है।
गोपांगना का समूह भी विद्यमान है। पूर्णिमा का चंद्रमा भी सुशोभित हो रहा है और सुगंधित पुष्पों द्वारा रचित चंदन चर्चित शैया भी है। रति भोग के योग्य कर्पूर आदि से सुवासित पान का बीड़ा, सुगंधित मालती की मालाएं, श्वेत चमर, दर्पण जिसमें मोती और मणि जड़े हुए हैं, ऐसे हीरे के मनोहर हार, अनेकों रमणीय उपकानन, सुंदर क्रीड़ा सरोवर, सुगंधित पुष्पों की वाटिका, कमलों की मनोहर पंक्ति आदि सभी वैभव विद्यमान हैं। ये सब हैं, किंतु मेरे प्राणनाथ कहाँ हैं, मेरे ठाकुर कहाँ हैं, मेरे प्रभु कहाँ हैं, वो श्याम सुंदर कहाँ हैं जिनकी याद में हम हर पल आंसू बहाती रहती हैं। हाँ कृष्ण, हाँ रमानाथ, हे मेरे प्राणनाथ, हे मेरे प्रभु, मुझ दासी से कौन सा अपराध हो गया है जो आप मुझे ऐसे छोड़कर चले गए हैं। अवश्य ही कुछ अपराध हुआ ही होगा, क्योंकि यह दासी तो पग पग पर अपराध करने वाली है। आज श्री राधा रानी सरकार भगवान श्री कृष्ण के विरह में आंखों से आंसू बहाती हुई ये सब वचन कह रही हैं। इतना कहकर राधिका रानी पुनः मूर्छित हुई हैं। तब उद्धव ने पुनः उन्हें चैतन्य करवाया है। उनकी उस दशा को देखकर क्षत्रिय श्रेष्ठ उद्धव को परम आश्चर्य हुआ है। उस समय सात सखियां लगातार श्री राधा पर श्वेत चमर डुला रही थी और असंख्य गोपियां विविध भांति से उनकी सेवा में व्यस्त थी। उनको इस अवस्था में पहुंची हुई देखकर उद्धव डरे हुए की भांति पुनः विनयपूर्वक कानों को अमृत के समान लगने वाले परम प्रिय वचन कहने लगे हैं। उद्धव जी ने कहा है कि हे देवी, मैं समझ गया, तुम देवांगनाओं की अधीश्वरी, परम कोमल, सिद्ध योगिनी, सर्वशक्ति स्वरूपा, मूल प्रकृति, ईश्वरी और गोलोक की सुंदरी हो। श्रीदामा के शाप से तुम भूतल पर अवतीर्ण हुई हो। हे देवी, तुम श्री कृष्ण की प्राण प्रिया तथा उनके वक्ष स्थल पर निवास करने वाली हो। हे देवी, मैं हृदय को स्निग्ध करने वाली अभीष्ट शुभ वार्ता का वर्णन करता हूँ, तुम उसे सखियों के साथ सुस्थिर चित्त से श्रवण करो। हे राधिके, तुम शीघ्र ही श्री कृष्ण के मुख कमल का यहाँ पर दर्शन करोगी। उस समय तुम्हारा सारा विरह दुख दूर हो जाएगा। अतः हे मात, तुम अपने चित्त को स्थिर करो और इस अत्यंत दारुण शोक को त्याग दो। पुनः प्रसन्नता पूर्वक अग्नि में तपाकर शुद्ध किए हुए रमणीय वस्त्र पहनकर अमूल्य रत्नों के बने हुए आभूषणों को धारण करो। इसके पश्चात उद्धव जी श्री राधा रानी सरकार की बड़ी सुंदर स्तुति करते हैं, बारंबार वंदना करते हैं। पुनः पुनः श्री राधा जी को सब गोपियों को ये विश्वास दिलाने का प्रयास करते हैं कि ठाकुर जी लौट कर आएंगे। आप थोड़ा धीरज धरो, क्योंकि भगवान ने स्वयं ये संदेशा भेजा है कि भगवान आने वाले हैं। उस समय श्री राधा रानी सरकार उद्धव से कहने लगी हैं कि हे उद्धव, कपट रहित होकर सच सच बताओ, क्या सचमुच श्री कृष्ण आएंगे? तुम भय छोड़कर ठीक ठीक कहना और इस उत्तम सभा में केवल सच ही बोलना। सौ कुएं से एक बावली श्रेष्ठ है, सौ बावलियों से एक यज्ञ श्रेष्ठ है, सौ यज्ञों से एक पुत्र श्रेष्ठ है और सौ पुत्रों से बढ़कर सत्य है। सत्य से बढ़कर दूसरा धर्म नहीं है और झूठ से बढ़कर कोई दूसरा पाप नहीं है। श्री राधा रानी सरकार ने बड़े सुंदर वचन कहे हैं कि केवल सच बोलना। हे उद्धव, श्री हरि तो बोलकर गए थे कि मैं दो रोज में वापिस आ जाऊंगा, उन्होंने झूठ कहा था, लेकिन तुम इस समय सच बोलना, तुम्हारी बात पर हम विश्वास कर लेंगी, लेकिन केवल सच बोलना, सच बोलना और केवल सच ही बोलना। बारंबार श्री राधा रानी सरकार उद्धव जी से सत्य बोलने के लिए कहती हैं। उद्धव जी महाराज कहने लगे हैं कि हे सुंदरी, सचमुच श्री कृष्ण आएंगे और तुम उनका दर्शन अवश्य करोगी, यह भी सत्य है। उस समय श्री कृष्ण के चंद्रमुख का अवलोकन करके निश्चय ही तुम्हारा संताप दूर हो जाएगा। हे महाभागे, तुम्हारा विरह ताप तो मेरे दर्शन से ही नष्ट हो गया। अब तुम इस दुस्तर चिंता को छोड़ दो और नाना प्रकार के भोग जनित सुखों का उपभोग करो। मैं मथुरा जाकर श्री कृष्ण को समझा बुझाकर यहाँ भेजूंगा, वे अन्य सभी कार्य पूर्ण करेंगे। हे माता, अब मुझे विदा दो, मैं श्री कृष्ण के सन्निकट जाऊंगा और सारा वृतांत यथा उचित रूप से उन्हें सुनाऊंगा। उद्धव जी के इन वचनों को सुनकर श्री राधा रानी सरकार उद्धव जी से पुनः कहने लगी हैं कि हे वत्स, हे पुत्र, भगवान को जाकर ये संदेश कह देना कि श्री राधिका जी और सब गोपियां आपके विरह में दुख से कातर हो रही हैं, उन्होंने जीवन के सभी सुखों को त्याग दिया है। इतना कहकर श्री राधा रानी पुनः ये सोचकर कहने लगी हैं कि प्रभु को सब कुछ ज्ञात है। हे उद्धव, ठाकुर जी सब कुछ जानने वाले हैं, वो हमारी व्यथा जानते हैं, उन्हें कुछ मत कहना। लेकिन अगले ही क्षण फिर से श्री राधा रानी सरकार उद्धव जी से कहने लगी हैं कि हे पुत्र, ठाकुर जी से जाकर कह देना, श्री कृष्ण से जाकर कह देना कि बस अब कुछ ही दिन बाकी हैं, श्री राधा रानी के प्राण शरीर से निकलने को उत्कंठित हैं। आप जल्दी आकर दर्शन नहीं दोगे तो ना जाने ये प्राण कब शरीर से निकल जाएंगे। बारंबार किशोरी जी की आंखों से आंसू बहते हैं, एक क्षण के लिए आंसू रुकते हैं, लेकिन अगले ही पल फिर से किशोरी जी की आंखों से आंसू गंगा यमुना की धारा की तरह बहने लगे हैं। ठाकुर जी से प्रेम है और केवल श्री ठाकुर जी से ही प्रेम है। श्री राधा रानी का सारा प्रेम केवल भगवान से है और कहीं भी उनका प्रेम नहीं है। संसार के हम लोग संसार से भी प्यार करना चाहते हैं, भगवान से भी प्यार करना चाहते हैं। भगवान को हम याद करते हैं केवल उस समय जब जीवन में दुख आते हैं, लेकिन श्री राधा रानी सरकार के जीवन का एकमात्र यही लक्ष्य है, किशोरी जी का एकमात्र लक्ष्य यही है कि हर क्षण भगवान जी की याद करना है, श्री कृष्ण नाम का स्मरण करना है, श्री कृष्ण नाम का जाप करना है और मन से उनकी मधुर लीलाओं का चिंतन करना है। ठाकुर जी नहीं है तब ठाकुर जी की याद ज्यादा आने लगी है, लेकिन ठाकुर जी सामने हो तो उस समय भी श्री राधा रानी जी भगवान श्री कृष्ण जी की सेवा करती हैं, उनकी आराधना करती हैं, उनकी भक्ति करती हैं, उनका पूजन करती हैं। लेकिन संसार के हम सब वासी केवल दुख में भगवान को हृदय से याद करते हैं, लेकिन जब सुख आता है उस क्षण ठाकुर जी को हम भूल जाते हैं। इसी कारण तो जीवन में सच्चा सुख, शांति, आनंद नहीं आते हैं। हम भगवान को याद करने का प्रयास कभी-कभी करते हैं, लेकिन श्री राधा रानी सरकार को भगवान सदा याद रहते हैं। हम संसार के सब लोग उस समय रोते हैं जब हमें कोई दुख मिलता है, जब हमारे मन की इच्छा पूरी नहीं होती, लेकिन श्री राधा रानी जी की आंखों से आंसू उस समय बहते हैं जब ठाकुर जी दूर हैं, उनकी याद में किशोरी जी आंखों से आंसू बहाती हैं। और जब भगवान सामने होते हैं तो प्रेम से आंखों से आंसू निकलते हैं। किशोरी जी श्री राधा रानी सरकार महाभाव का दूसरा स्वरूप है। महाभाव स्वरूपा श्री राधा रानी है। उनका नाम ले लेकर न जाने आज तक कितने पापी इस भवसागर से पार हो चुके हैं। इस समय मनुष्य जीवन हम सबको प्राप्त हुआ है। इस मनुष्य जीवन को प्राप्त करके अगर श्री राधा रानी जी के श्री चरणों में हमारा मन लग गया, उनके नामों का जाप और संकीर्तन हमने सच्ची श्रद्धा भावना से कर लिया, तो समझ लेना कि बस यही अंतिम जीवन है। इसके पश्चात तो हम भवसागर से पार होने वाले हैं। श्री राधा रानी जी का बारंबार स्मरण, श्री राधा रानी जी के नाम का बारंबार जाप, उनकी कथाओं को सुनना, उनकी लीलाओं का चिंतन करना, बस जीवन का एकमात्र यही लक्ष्य होना चाहिए। और इस लक्ष्य की प्राप्ति के लिए बड़ा सुंदर सुमधुर अवसर आने वाला है। श्री राधा अष्टमी का व्रत 11 सितंबर दिन बुधवार को रखा जाएगा। श्री राधा रानी सरकार ने स्वयं अपने श्रीमुख से कहा है कि जो भक्त श्री राधा अष्टमी का व्रत रखता है, पूरी श्रद्धा भावना से उत्सव मनाता है, उस भक्त के ऊपर श्री राधा रानी सरकार की कृपा सदा बनी रहती है। एक क्षण के लिए भी श्री राधा रानी उस भक्त को अपनी आंखों से ओझल नहीं होने देती हैं। और भगवान श्री कृष्ण तो ऐसे अपने भक्त की सदा रक्षा करते हैं, सदा उस पर कृपा करते हैं जो श्री राधा अष्टमी का व्रत रखता है। तो इस व्रत को आप अवश्य रखें और श्री राधा रानी सरकार की, भगवान श्री कृष्ण जी की अनंत कृपा को प्राप्त करें। ये कथाएं ऐसी हैं कि जिन्हें आप अगर श्रद्धा भावना से सुनेंगे तो भगवान के चरणों में प्रेम हो ही जाएगा। कथा को श्रद्धा भावना से सुना जाए और पूरी कथा सुनी जाए तभी उसका पूर्ण फल मिलता है। आधी अधूरी कथा को सुनने से, बीच बीच में से कथा को सुनने से कभी भी पूरा फल प्राप्त नहीं होता है। हम संसार के सब लोग जब भगवान से कुछ मांगते हैं तो पूर्ण मांगते हैं, अधूरा सुख नहीं मांगते हैं, आधा सुख नहीं मांगते हैं। तो कथा भी पूरी सुनी जाए और भगवान के नामों का जाप भी पूरी श्रद्धा भावना से किया जाए तभी पूर्ण फल प्राप्त होता है। तो श्री राधा अष्टमी के व्रत को पूरी विधि विधान से रखिए और जीवन में आपको फिर ऐसा आनंद मिलेगा कि जो आनंद आपको आज तक प्राप्त नहीं हुआ होगा। तो आज की इस कथा को आपने सुना, आप सबका हार्दिक धन्यवाद। श्री राधा अष्टमी व्रत से संबंधित बहुत सी वीडियो हमारे चैनल पर आ चुकी हैं और आगे आती रहेंगी। सभी वीडियो को आप देखिए, आपको बड़ा ज़्यादा लाभ प्राप्त होगा, आपके ऊपर भगवान की कृपा सदा बनी रहेगी। तो आज की इस कथा को आपने सुना, आप सबका हार्दिक धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की श्री राधा अष्टमी व्रत महोत्सव की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे। इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्री राधा अष्टमी व्रत महोत्सव की। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।